पाकिस्तान को मिली लगातार चोथी हार साउथ अफरीका ने रोमान चक मुकाबले में एक विकेट से हराया क्या ख़बर इस वीडियो में आप से को हम बताएंगे इसे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा विश्व कफ दूएर ताइस के 26 में मुकाबले में साउथ अफरीका ने पाकिस्तान को एक विकेट से हरा दिया है चन्ने के एमेंची तेम्रेमा एस्टेडियम में पाकिस्तान ने टोस जीत कर बल्ले बाजी चुनी और 46.4 और में 270 रन पर आउट हो गई पाकिस्तान की तरफ से साउथ सकील ने 52 रन जबकि कफ्तान बाबर आजन ने 50 रन की पारी खेली दच्छिन अफरीका की तरफ से तबरेज समसी ने 4 विकेट लिए एरन माकरम ने सबसे ज़्यादा 91 रन बनाए डेड मिलर ने उन तेमबा बाउमा ने अठेस और क्यूंटन डिकोग ने 24 रन बनाए पाकिस्तान के लिए साहिन अफरीदी ने 3 विकेट लिए हरिश रउफ मुहमद वसीम जुनियर और उसामा मीर को 2 विकेट मिला साउथ अफरीका के इस जीत के साथ अंग तालिका में सिर्फ पर पहुँच गई है पाकिस्तान की टीम लगातार चोथी मेच हार कर अंग तालिका में छटे नमबर पर है